The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। भारतीय जनता पार्टी में जाने के बाद नेताओं की हालत कैसी हो जाती है और वो किस तरीके से मंच पर भाषण देने लगते हैं, इसका एग्जाम्पल हमने आपको महाराष्ट्र के अमरावती सीट से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार नवनीत राणा का दिखाया। नवनीत राणा ने कैसे जो है कहा कि मोदी मैजिक नहीं है, यानी वो अपने मैजिक पर चुनाव लड़ने की बात कर रही हैं, उनको भरोसा नहीं है मोदी मैजिक पर बीजेपी। और बीजेपी में जाने के बाद उनकी स्थिति ये हो गई कि उनको कहा, उनको अपने कार्यकर्ताओं, अपने बूथ एजेंटों से कहना पड़ रहा है कि आप लोग मेहनत करिए पंचायत चुनाव की तरह, यानी टक्कर बहुत तगड़ी है, हालत बहुत ख़राब है। और उसके बाद एक ऐसा ही वीडियो किरोड़ी लाल मीणा का भी वायरल हो रहा है। किरोड़ी लाल मीणा जब तक बीजेपी में नहीं थे तब तक उनकी धाक थी। निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर कई बार दौसा से चुनाव लड़कर लड़े और जीते भी, संसद पहुंचे। उनका वर्चस्व इतना ज़्यादा था कि पूछिए मत, जहां वो खड़े होते थे वहां लाइन खड़ी हो जाती थी, लोगों का हुजूम उनके साथ रहता था। लेकिन आज की स्थिति उनकी ऐसी हो गई कि उनको मंच पर उनके भाषणों को सुनने के लिए भीड़ ही नहीं आती है। दरअसल दौसा में प्रचार करने के लिए किरोड़ी लाल मीणा पहुंचे हुए थे। कन्हैया लाल मीणा भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार, उन्हीं के समर्थन में एक सभा थी। उस सभा में वो पहुंचते हैं, मंत्री भी इस वक्त हैं, और वहां पर भीड़ न देखकर वो काफी बौखला जाते हैं, काफी नाराज हो जाते हैं, गुस्से से लाल हो जाते हैं, कहते हैं बस मेरी इज्जत इतनी ही है, बस यही मेरा भाषण है, और वो उतना कह के उतर जाते हैं। फिर उनका विरोध भी बहुत तेज होता है और वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो जाता है। अब लोग तरह तरह के सवाल उठा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी में जाने के बाद किरोड़ी लाल मीणा की स्थिति क्या हो गई है, पहले क्या थे, क्या से क्या हो गए। वो गाना भी लोग लगाकर मीम्स बना रहे हैं, क्या से क्या हो गए देखते देखते। अब हंसराज मीणा है, उसी समाज के हैं, ये एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखते भी बताते भी हैं उस दौर की स्थिति कि जिस व्यक्ति की एक आवाज पर सारा समाज एकत्रित हो जाता था, पूरा समाज, मीणा समाज एकत्रित हो जाता, एक आवाज देते थे किरोड़ी लाल मीणा तो लोग इकट्ठा हो जाते थे, जिसके एक हुंकार में जयपुर में चप्पे चप्पे पर एक एक आदमी खड़ा हो जाता था। यह हंसराज मीणा महिमा मंडन कर रहे हैं किरोड़ी लाल मीणा का, जब वो भारतीय जनता पार्टी में नहीं थे, कि उनकी एक आवाज पर चप्पे चप्पे पर आदमी खड़ा हो जाता था, जो दौसा से निर्दलीय सवा लाख वोटों से जीतकर संसद भवन पहुंच जाता था, जो दौसा से लड़ता था एक निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर तो जीतकर संसद पहुंच जाता था सवा लाख वोटों से, मतलब बड़ी जीत हासिल करते बिना पार्टी, क्योंकि पार्टी होती है तो कार्यकर्ता होते हैं, संसाधन होता है, बहुत सारी चीजें होती है, और बिना पार्टी के निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर लड़ना अपने आप में आपको संगठन खड़ा करना है, अपने आप में आपको सारी चीजें देखनी है, संसाधनों को देखना है, सब कुछ देखना है, आप ही सब कुछ हो। और पार्टी में तो कार्यकर्ता है, आपको बनी बनाई फौज मिल जाती है, यहाँ तो फौज आपको बनानी पड़ती है। तो ये स्थिति किरोड़ी लाल मीणा की थी। लेकिन आज की स्थिति में बीजेपी में जाने के कारण, हंसराज मीणा लिखते हैं कि बीजेपी में जाने के कारण आज उस व्यक्ति की हालत इतनी खराब है कि कोई सुनने तक को तैयार नहीं है, यानी उस शख्स को कोई सुनना नहीं पसंद कर रहा है। ये स्थिति हो गई किरोड़ी लाल मीणा की।
और अब आप देखिए, वो खबर भी वायरल हो रही है, हर जगह खबर चर्चा का विषय बनी हुई कि बताइए भाई किरोड़ी लाल मीणा, राजस्थान सरकार में मंत्री, उनकी सभा में भीड़ नहीं और भीड़ ना होने के बावजूद उनका भड़क जाना ये अपने आप में सवाल खड़े करता है। खाली जनसभा देख भड़के राजस्थान के मंत्री कार्यकर्ताओं से बोले, जाओ अपने घर, यही मेरा भाषण है। राजस्थान की बीजेपी सरकार में कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा 15 अप्रैल को बस्सी पहुँचे थे। उनको उनको दौसा सीट से बीजेपी प्रत्याशी कन्हैया लाल मीणा के समर्थन में भाषण देना था, सभा करनी थी। लेकिन जब किरोड़ी लाल मीणा मंच पर चढ़े, देखा कि इस सभा में उम्मीद के मुताबिक भीड़ नहीं जुटी थी। इससे किरोड़ी लाल मीणा काफी नाराज हो गए। यानी भीड़ ही वहां पर दिखाई नहीं दे रही थी, वहां पर लोग ही नहीं आ रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को सुनना नहीं पसंद कर रहे हैं लोग, क्योंकि 2014 में वादा किया गया था कि बहुत हुई महँगाई की मार, अब की बार फलाने की सरकार, बहुत हुई भ्रष्टाचार की मार, अब की बार फलाने की सरकार, बहुत हुई बेरोजगारी की मार, अब की बार फलाने की सरकार। तो फलाने की सरकार तो आ गई, लेकिन ना बेरोजगारी कम हुई, न भ्रष्टाचार कम हुआ, न महँगाई कम हुई, बल्कि एक बड़ा घोटाला, इलेक्टोरल बॉन्ड का घोटाला आ गया, जिसको कहा जा रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा घोटाला है। और ये कोई और नहीं कह रहा है, निर्मला सीतारमण के पति कह रहे हैं, जो कि अर्थशास्त्री हैं, वित्त मंत्री के पति एक बता रहे हैं पूरे देश को कि ये विश्व का सबसे बड़ा घोटाला है इलेक्टोरल बॉन्ड घोटाला। तो भ्रष्टाचार तो नहीं कम हुआ, ना ही महँगाई कम हुई। महँगाई का आलम आप देख ही रहे हैं। तो जनता भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को सिरे से खारिज कर रही है, वो उनके सभाओं में नहीं जाना चाहती है, उनके नेताओं के भाषणों को सुनना नहीं चाहती है। अभी यही किरोड़ी लाल मीणा, जिस तरीके से हंसराज मीणा इनका महिमा मंडन कर रहे थे, यही किरोड़ी लाल मीणा अगर अकेले चुनाव लड़ रहे होते, निर्दलीय चुनाव लड़ रहे होते, तो शायद ज्यादा भीड़ दिखाई देती, जिस तरीके से महिमा मंडन हंसराज मीणा की तरफ से किया गया। ये सवा लाख वोटों से जीत जाते थे जब निर्दलीय चुनाव लड़ते थे, तो संसद पहुँच जाते थे। इनकी एक आवाज पर पूरा समाज इकट्ठा हो जाता था। ये कह देते थे तो चप्पे चप्पे पर पूरे जयपुर में आदमी इकट्ठा हो जाते थे। आज स्थिति इनकी ऐसी है। राजस्थान की बीजेपी सरकार में कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में किरोड़ी लाल मीणा मंच से किसी को फटकार लगाते हुए नजर आ रहे हैं। कह रहे हैं, मेरे को शर्म आ रही है ऐसी सभा करने में। आप समझिए, किरोड़ी लाल मीणा को शर्म आ रही है ऐसी सभा करने में, और फिर मन से उतर जाते हैं। पूरा मामला क्या है ये जरा हम समझते हैं। दरअसल आज तक के विशाल शर्मा की एक रिपोर्ट आती है, उसके मुताबिक कहा जाता है कि 15 अप्रैल की शाम लगभग 5 बजे का ये घटना है। किरोड़ी लाल मीणा बस्सी पहुंचे थे। जयपुर का बस्सी विधानसभा क्षेत्र दौसा लोकसभा में आता है। बस्सी के खोरी बालाजी मंदिर के पास एक चुनावी सभा होनी थी। किरोड़ी लाल मीणा को इस जनसभा के में दौसा सीट से बीजेपी प्रत्याशी कन्हैया लाल मीणा के समर्थन में भाषण देना था, लेकिन जब किरोड़ी लाल मीणा मंच पर चढ़े तो देखा कि इस सभा में उम्मीद के मुताबिक भीड़ नहीं जुटी थी, कुर्सियां खाली थी। इससे किरोड़ी लाल मीणा काफी नाराज हो गए। बीजेपी नेता बोले कि मुझे शर्म आ रही है ऐसी सभा करने में। उन्होंने फटकारना शुरू कर दिया कि मुझे शर्म आती है, यही मेरा भाषण है, जाओ अपने अपने घर, यही मेरा भाषण है, चलो।
ये बात कहते हुए मन से नीचे उतर आते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक मंच से उतरने के बाद उनकी पार्टी कार्यकर्ताओं से बहस भी हो गई। गुस्साए किरोड़ीलाल मीणा ने इसके बाद बिना भाषण दिए अपनी गाड़ी में बैठकर चले जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि बीजेपी के मंत्री की सभा में भीड़ ना आना, बीजेपी के मंत्री का बौखला जाना, बीजेपी के लिए अपने आप में बड़ी मुसीबत का सबब है ये। और फिर लोगों का रिएक्शन सामने आ जाना कि हंसराज मीणा कहते हैं कि इनकी तो भैया चलती थी लेकिन आज हालत खराब है। अमरिंद खलबली लिखते हैं कि बिल्कुल सत्य है, यहाँ किसान, दलित, आदिवासी सिर्फ विचारधारा पर चलते हैं। महामहिम उपराष्ट्रपति जी घर घर घूमे, फिर भी शेखावटी में किसानों ने भाजपा को जीरो कर दिया। यही पूर्वी राजस्थान में मीणा और आदिवासी दलित समाज भाजपा के साथ करने जा रहा है। अब चाहे कितने किरोड़ी लाल मीणा घर घर घूम ले, कुछ नहीं होने वाला। ये लोगों का रिएक्शन है और लोगों का रिएक्शन इस बार ये बता रहा है कि काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी है लोगों में। अशोक शेखावत लिखते हैं कि बीजेपी उम्मीदवारों को लोग नकार रहे हैं। बीजेपी की इस बार के चुनाव में हालत बिल्कुल खराब है। इस बार मोदी लहर भी गायब है। ये सब देखकर बीजेपी को आग, बीजेपी को आग लगी है। आगामी चुनाव बीजेपी हारने जा रही है। इस तरीके से भी लोग रिएक्ट कर रहे हैं, रिएक्शन दे रहे हैं। अब समझिए आप कि जिस भारतीय जनता पार्टी की तूती बोलती हो, जिस भारतीय जनता पार्टी की राज्य में सरकार हो, जिस भारतीय जनता पार्टी का कैबिनेट मंत्री जाकर भाषण देने पहुंच रहा हो, वहां भीड़ न दिखाई दे रही हो, लोग सुनने ना आ रहे हो, उससे आप इस बात का तो अंदाजा लगा ही सकते हैं कि जनता के बीच किस कदर नाराजगी है। जिस मीणा समाज में एक अलग दबदबा किरोड़ी लाल मीणा रखते थे और जिस तरीके से लोग उनका समर्थन करते थे, और आज की डेट में उनकी वैल्यू शून्य हो गई है, उनको नाराज होकर मन से उतर जाना पड़ रहा है कि जाओ अपने घर जाओ, हम सभा नहीं करेंगे, कार्यकर्ताओं से बहस भी हो जा रही, सब कुछ हो जा रहा है। तो ये आप स्थिति समझ सकते हैं। और फिर दौसा सीट के का भी अंदाजा आप लगा सकते हैं कि दौसा सीट में इस बार कन्हैया लाल मीणा के साथ क्या होने वाला है। Live tv को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबरें आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
the live tv, sach sabse age.